हेलो स्टुएंट, आज के जो सेशन है मेरा निमसेट और निमसेट अकेला नहीं बोले हैं निमसेट, जेन्यू, बीएच्यू, हैदरवाद इन्वर्सिटी, बीईटी, जितने भी एक्जाम से इन सभी के लिए है और आप लोग क्योंकि बहुत सारे स्टुएंट मेरे साइसे हैं ऑनलाइन में जो 2020 और 2021, 2022 के लिए जोड़े हुएं और आप सब लोगोंने कई समय से कहा है कि सर हम लोगों के लिए एक अलग सेशन ले इसलिए मैं सेशन ले रहा हूँ क्योंकि आपके पढ़ाई का तरीका और 2020 के स्टुएंट के पढ़ाई का तरीका डीफिनिटलि अलग होगा क्लास्रूम कोर्स में भी बहुत सारे स्टुएंट होते हैं जो 2022 में एक्जाम देने वाले हैं अभी से क्लास जोइन किया हुआ 해 इवन ऐसे भी बहुत सारे स्टोइंटेज इनों 12 के बाद BCA के साथ MCA का कोर्स योईन किया हुआ है तो जो concept जो logic में classroom कोर्स में होता है वो ही मैं चाहता हूँ कि आप लोग को भी share करूँ और आप लोग भी क्योंकि जूडते जा रहे हैं और सबसे ज़्यादा खुशी की बात है कि अगर मैं देखूं तो last day के compare में इस बार बहुत बड़ा percentage है जो अभी से second year से या first year से MCA को लेके serious है इनफेक्ट वो बच्चे जो तुरंट एडविशन ले रहे हैं BAC या BCA में वो जुडते जा रहे हैं एक चीज में बोलना चाहूँगा क्योंकि आप लोग मुझे phone करते हैं जित्तों से बात हो पाती है अगर आप 12 कर चुके हैं और आपने अभी तक एडविशन नहीं लिया है तो अगर आप BAC में एडविशन लेते हैं तो ध्यान रखेगा math subject जहूर रखेगा और या फिर BCA करिएगा ये तो अच्छे option है BCA की तरफ जाएंगे तो आपको फिर MCA में problem आ सकता अगर आपको computer line में जाना है तो अगर इन केस आप 12 अभी कर चुके और अभी ता इडविशन नहीं लिया तो इस बात का ध्यान रखें कि आप जो भी करें वो ये ध्यान रखे करें कि next three year बात क्या करना अगर आपका technical line में computer feed में जाने का interest है तो BCA या BSC करें और 70-60% minimum मांगते हैं पर क्ताय करें कि 70-75% बनाएं और कुछ बच्चों ने मुझसे यह भी पूछा था कि 12 में अगर percent काम है तो कहीं MCA में problem तो नहीं आएगी तो मैं बता दू कि 12 और 10 का percentage MCA में नहीं देखा जाता है और ये एक PG degree है क सब्सक्राइब करने से जिससे आगे कुछ नहा पॉसिबिल्टी हो ऐसे में जादा अच्छा है कि आप BCA या BSC करके MCA का preparation करें और जैसे 12 के बाद हम NIT में एडिशन लेते हैं जही मेंस के तुरू वैसे ही NIMSET के तुरू लेते हैं जही में तीन प्रॉब्लम साती फिजिक इसके मिश्टी मैस तीन सब्जेक्ट होते हैं कई बार एक सब्जेक्ट भी खुने से नहीं हो पाता MCM अच्छी बात है कि मैस के साथ साथ लॉजिकल डिजिनिंग कंप्यटर फंडमेंटल ही होता है मैस और लॉजिकल डिजिनिंग मैस का ही पार्ट है तो यह अच्छा उप 2020 वाले कर रहे हैं बट थोड़ा सा जादा टाइम आपको देना है और 2022 में जो देने वाले हैं उनको अलग तरीके से में बताना चाहूंगा पर कम माइंड इसलिए ले रहा हूं कि आप समझ पाए सबसे पहली चीज यह कि मैं आपको इच्छी बताना चाहता हूँ बहुत सा परपरेशन करते हैं आप इस बात को सुनिये मेरी क्या बोलना चाहता है क्योंकि हर एक बच्चा अलग अलग होता है हम normally क्या होता है कि जब हम BCA कर रहे होते हैं BCA तो हम 11-12 के मैस के टच में नहीं रहते हैं या उस लेवल पर नहीं पढ़ते हैं तो मैं एक बात बताना चा है वो यह मान ले जो second year में है कि हम अगर अभी से ही इस धंग से पढ़ें कि जो एक साल में पढ़ने के बाद जो भी possible mistake कोई हो भी गई तो मुझे जो drop लेना है वो drop year ना होके वो final year हो यह एक बहुत important keyword है जिस पर आपको द्यान रखना है कि आप यह मान के चलें क्योंकि अगर आज आप जुड़े हैं हमसे 21 या 22 के लिए तो आप यह बिल्कुल दिमाग से निकाल दें आपको final year के साथ ही एक top result देना है और कोशिश करना है कि top 100 में rank बना पाऊ और rank के लिए पढ़ाई नहीं करिएगा knowledge के लिए करिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि जब भी rank के लिए पढ़ाई करोगे तो पता नहीं rank आएगी कि नहीं पर knowledge के लिए पढ़ोगे तो rank जब आएगी तो अपने आपको आज से एक तो बात याद रखे knowledge के लिए पढ़ना दूसरी कि जो topic 20 वाले बच्चे वन वीक में करें जो हम आपको शुडूल देते हैं उसमें आपके पास यह scope है कि आप एक topic को करें जो 20 वाले बच्चे हैं वो at a time two topics को पढ़ते हैं यह में आपको बताना चाहूंगा कि 20 वाले बच्चे two topics को पढ़ते हैं जैसे एक example कि अभी class में AP GP, HP यानि progression और साथ में permutation and combination चल रहा है पर 21 वाले बच्चों को मैं बिल्कुल clear बोलूँगा कि आप या तो progression ही करें या फिर आप permutation and combination करें दोनों ना करें यह difference है और 22 वालों को एक साथ बिल्कुल clearly बोल दूँ कि आपको three year का time है आप बलकि 2019 से 20 में पूरा 11 वाले syllabus को अच्छे से करें और 20 और 21 में 11 के साथ सा 12 के syllabus को अच्छे से करें और reasoning next year ही पढ़े logical reasoning इस साल ना पढ़के next year पढ़े जिनको 22 में exam देना है यानि 22 वाले बच्चों को logical reasoning जो है वो 20 से 21 के session में पढ़ना है इस साल नहीं पढ़ना है जो 21 वाले student है उनको logical reasoning का बहुत ध्यान से सुनिएगा आप फिर भी पढ़ना हो तो 21 वाले बच्चों को logical reasoning December के बाद पढ़ना है आप ही नहीं पढ़ना है तो आपको 20 जैसे को follow नहीं करना है थोड़ा सा यह अपने अंदर differentiate करके चलना है at a time एक ही topic करें foundation book के जैसे यहां पर मैं बोलता हूँ कि कोई बच्चा जैसे 20 वाला है अगर वो foundation book पूरी नहीं कर पारा तो मैं बोलता हूँ गाइड सॉल नहीं करना पहले foundation book करो जब तक क्योंकि foundation book से बहुत कुछ हो जाता है जब तक वो नहीं होती base book जब तक कोई गाइड नहीं करो पर 21 और 22 वालों को बोलूगा foundation book भी करनी है और guide भी solve करनी क्योंकि आपके पास time है तो एक चीज़ समझ लीजे जितना time होगा practice का time उतना बड़ेगा और जितना time कम होगा practice का time कम मिलेगा यानि अगर आप 20 वाला बच्चा progression के 100 question कर पाता है तो मैं बोलूगा 21 और 22 को 200-300 करना चाहिए क्योंकि आपके पास time है जितना आप ज़्यादा practice होगा उतने strong concept बनेगे जब आप इतने पहले से online course से जोड़े हैं तो इसका benefit लीजिए कि final year आते आते तक आपको हर एक चीज़ आ जाए तो 21 और 22 वालों को एक बात बिल्कु clear बोलूगा कि जिस year में exam देना है उसके 6 महीने पहले आप हर तरह से free हो जाए मतलब आप ऐसा बोले कि मेरा आज paper हो जाए तो भी मैं top कर सकता हूँ इस level पे knowledge के साथ पढ़ा ही करनी है ये बात दिमाग में रख लीजिए इसलिए session में आपको बिल्कुल बता के ले रहा हूँ कि आपको panic होने के जवद नहीं है आपको जो प्लान में डालता हूँ जुलाई 20 वाले बच्चों का वो प्लान सुनके उसके एक एक topics को लेके चल 20 वालों के पास 10 महीन है 21 वालों के पास 10 प्लस 12 22 मन्त है और 22 वालों के पास 12 प्लस 12 यानि 34 मन्त है तो जब हमारे पास time ज़्यादा है तो practice ज़्यादा करेंगे जितनी ज़्यादा practice उतना अच्छा result drop के no chance zero chance है अब तक के records है कि जो बच्चा two year three year preparation करता है वो best or top result देता ह हो आरा है और आगे भी देगा बट अपने focus को डाइवर्ड मत करिये confused मत हो ये बिलकुल hundred percent अपने college की preparation भी साथ में करिये और एक और चीज मुझसे पूछी दी बच्चों ने कितने घंटे पढ़ना चाहिए 2020 वाले बच्चे normally 8 to 10 hour की preparation करते हैं पर जब कोई 21 वाला है तो इसको 4 to 6 hour पढ़ना है और 22 वाले को 4 की preparation करना है ये भी एक advantage मिलेगा तो आपके उपर पूरे whole the year college का pressure कभी भी नहीं आएगा तो आप बिना pressure के बहुत ही positive mind से preparation कर सकते हैं और वही करिए जितना ज़्यादा practice करेंगे पहले आरडी शर्मा की subjective book के एक example करिए एक example करने के बाद पूरी exercise करिए 20 वाले बच्चों को हम बोलते है example के बाद exercise कर पाऊ तो ठीक नहीं तो example सारे कर लो यह differences होते हैं वो differences समझ लिए तो problem खतम हो जाएगी 21 22 वालों को में बोलता है example exercise भी करनी फिर उसके बाद objective guide solve करनी यहां पर objective guide कर पाए तो ठीक नहीं कर पाए तो अंतर कोई फरग नहीं पड़ता आप समझ यह कई बच्चे 9 से IIT की preparation करते हो सकता आप में से कुछ की हो कुछ लोग ने वो लोग 11 तक अपना पूरा syllabus निपताते हैं इसलिए वो 12 में पूरे माइंड फ्री रहते हैं 12 के साथ यही में परफॉर्म करते हैं पर जो 11 के बाद यह 12 में पर प्रिपरेशन आइटी के स्टार्ट करते हैं कई बाए उनको बहुत प्रेशर होता है 12 का और इसलिए कई बार उनका रिजर्ट विगरते हैं तो ऐसे में 21 22 को बिल्कुर क्लियर मै मेंस और एडवांस लेवल वाले जो कोशन्स दियें वो ना करें वो आप नेक्स टियर कर सकते हैं जबकि 20 वाले को इस सब अभी करना है इसलिए 22 और 21 वालों को बहुत स्पेशली बोलूँगा कि अभी पहले फांडेशन को स्ट्रॉंग करना है और उसके बाद ही आपको फ और 21 डाउट आए तो आप मुझे अपने कोशन भीजिए मैं उसके लिए फिर से सेशन लूँगा थैंक्यू एंड वंस अगें अल्द बेस्ट और जिस तरह से आप जुड़ते जा रहे हैं बहुत ही खुशी की बात है कि आवेनेस बढ़ लाईए और आवेनेस बढ़ने से कॉम्टिशन जभी बढ़ता है पर कॉलिटी आप क्राउड लेवला पेपर यह सभी बढ़ता है यह एक अच्छी बात होती है एंड वंस अगें अल्द बेस्ट